तोश तोश बुलबुलो सोतावलिए तोश तोश बुलबुलो सोतावलिए ललिए लजिए लजिए दूरन ग्राय लजिए दूरन ग्राय लजिए दूरन ग्राय। बोल बोश जाने तोत गई कलिए बोल बोश जाने तोत गई कलिए ललिए लजिए लजिए दूरन ग्राय लजिए दूरन ग्राय लजिए दूरन ग्राय लजिए दूरन ग्राय।
प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। JFS one of its kind YouTube channel पर आपका खैर मकदम है। डिस्ट्रिक्ट ganderbal के मुतल्लिक इंफॉर्मेटिव सीरीज़ के इस हिस्से में आपका स्वागत है। पिछली बार हमने आपको ganderbal ज़िले के बारे में थोड़ी सी जानकारी फराहम की थी, जिसको आप सभी दोस्तों ने बहुत पसंद फरमाया। उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि आज भी आप हमें अपना प्यार देंगे। आज हम आपको ganderbal ज़िले के Sub-Division Kangan के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। उम्मीद है आप पसंद फरमाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Sub-Division Kangan तहसील kangan और तहसील गुंड पर मुश्तमिल है। तहसील kangan में बयालीस गांव जबकि तहसील गुंड में नौ रेवेन्यू विलेज शामिल हैं। मशरिक में Sub-Division Kangan के बाद ही लद्दाख यूटी शुरू होती है। Sub-Division Kangan में मशहूर ज़माना सोनामर्ग और नारानाग जैसे टूरिस्ट प्लेसेस शामिल हैं, जबकि श्री अमरनाथ जी यात्रा की पवित्र गुफा भी यहाँ मौजूद हैं। Kangan 5940 फुट की औसत बुलंदी पर वाक़ है। ये चौंतीस आशारिया दो छः नॉर्थ और चौहत्तर आशारिया नौ सिफर ईस्ट पर मौजूद है। Sub-Division Kangan की आबादी करीबन डेढ़ लाख है। तहसील kangan का सबसे बड़ा कस्बा kangan टाउन है, जो कि श्रीनगर लद्दाख हाईवे का एक अहम पड़ाव है। ये कस्बा चारों तरफ से खूबसूरत पहाड़ों और घने सरसब्ज जंगलों से घिरा हुआ है। यहाँ एक बहुत तारीखी और बड़ा मार्केट भी है। यहाँ एक सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के अलावा एक डिग्री कॉलेज, एक आईटीआई, बॉयज़ और गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल्स भी मौजूद हैं। इसके अलावा एसडीएम ऑफिस, तहसील ऑफिस, बीडीओ ऑफिस और दीगर डिपार्टमेंट्स के ऑफिस के साथ साथ एक एसडीपीओ ऑफिस और पुलिस स्टेशन भी कायम है। इसके अलावा एक और पुलिस स्टेशन गुंड में है। कस्बा के बीचों बीच एक तारीखी पार्क भी मौजूद है। Kangan टाउन में एक power station plant, Upper Sindh hydro electric power project second भी कायम है।
जिससे न सिर्फ इस इलाके को बल्कि दूसरे इलाकों को भी बिजली फराहम होती है। इसका पहला हिस्सा upper Sindh hydro power project first तहसील गुंड के सुंबल के गांव में मौजूद है। यहाँ मिनी हाइड्रो प्रोजेक्ट्स भी मौजूद हैं, जिनमें रेल, कुलन, बटकुलन, शुतकड़ी भी काबिल ज़िक्र हैं। नाला सिंध भी बालतल से निकलकर Sub-Division Kangan के बीचों बीच से ही गुजरता है। इस नाला पर कई खूबसूरत पुल बने हुए हैं, जिनमें से चंद मशहूर पुल हैं प्रंग, टंगछतर, वुसन, यछामा, गनिवन वगैरह शामिल हैं, जबकि एक मशहूर वायल ब्रिज भी नाला सिंध पर मौजूद है। Kangan Sub-Division में नाला सिंध के अलावा दीगर कई नदी नालों का एक जाल बिछा हुआ है, जिनमें ब्राह्मसर, वांगत नाला, मालगू नाला, सुरफराव नाला, रेल नाला वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। इसके अलावा Baba canal, power canal, Haider canal और कई छोटे नदी नाले भी मौजूद हैं, जो कि न सिर्फ इरिगेशन के लिए इस्तेमाल होते हैं बल्कि उनका पानी पीने के काम भी आता है। नाला सिंध से ganderbal पावर प्रोजेक्ट के लिए भी पानी फराहम होता है। यहाँ पार्क्स और टूरिस्ट प्लेसेस भी काफ़ी तादाद में मौजूद हैं। सोनमर्ग दुनिया भर में मशहूर एक सयाहती मकाम है, जो कि Sub-Division के तहसील गुंड में वाक़ है। श्रीनगर लेह हाईवे पर मौजूद ये एक खूबसूरत टूरिस्ट प्लेस है, जो कि अपने सरसब्ज जंगलों और हरे भरे मैदानों के लिए दुनिया भर में मशहूर है। घुड़सवारी के लिए ये जगह बहुत बेहतरीन समझी जाती है। सोनमर्ग के पास ही मशहूर ग्लेशियर थाजवास भी मौजूद है, जो कि टूरिस्ट्स के लिए एक बहुत बड़ा अट्रैक्शन है। सोनमर्ग से थाजवास तक का सफ़र घोड़ों पर बैठकर करने का मज़ा ही कुछ और है। सोनमर्ग में प्राइवेट होटल्स के अलावा टूरिस्ट डिपार्टमेंट के हट्स भी मौजूद हैं, साथ ही यूथ हॉस्टल और दीगर सहूलियात भी मयस्सर हैं। फेमस फिश पॉइंट भी सोनमर्ग की एक और मेन अट्रैक्शन है। पहाड़ों और जंगलों से निकलते झरने साफ शिफा पानी की एक छोटी सी झील देखने वालों के दिलों को खुश कर देते हैं। सोनमर्ग के नज़दीक ही बालतल है, जो कि श्री अमरनाथ जी की पवित्र गुफा के लिए मशहूर है। पूरे मुल्क से हर साल लाखों यात्री पवित्र गुफा के दर्शन के लिए यहाँ आते हैं। नारानाग Sub-Division Kangan का एक मशहूर टूरिस्ट प्लेस है, जो कि Kangan के शुमाल में वाक़ है। चारों तरफ पहाड़ों और घने जंगलों के बीच नारानाग में प्राचीन काल का एक मंदिर भी है। माना जाता है कि ये मंदिर पांडवों के ज़माने से यहाँ मौजूद है। नारानाग से ट्रैकिंग के लिए दो रूट्स जाते हैं। एक रूट मशहूर धुमेल से होते हुए मर्चिहोय और सालनई और नावा लेक की तरफ जाता है और दूसरा रूट मशहूर ट्रैकिंग प्लेस गंगबल की तरफ जाता है। गंगबल भी एक पवित्र यात्रा स्थल है और यहाँ भी सालाना यात्रा होती है। वांगत नाला नारानाग के बीच से गुजरता है। ये फ्रेश वाटर ट्राउट के लिए मशहूर है। कैंपिंग और नाइट स्टे के लिए ये जगह एक ड्रीम डेस्टिनेशन है।
Sub-Division Kangan में प्रंग, डंपिंग पार्क किचपारा, बारवला का वाटरफॉल, मामर और गगनगेर वगैरह देखने लायक जगहें हैं। Sub-Division Kangan को कुदरत ने पहाड़ों और जंगलों के एक ख़जाने से माला माल किया है। यहाँ बहुत सारे ऐसे मकामात हैं जो कि ट्रैकर्स और एडवेंचर लवर्स के दिलों को मोह लेते हैं। गंगबल, विष्णुसर, हॉक्सर, टेबल टॉप, दूरीनार जैसे मशहूर हाई अल्टीट्यूड लेक्स के साथ साथ मोहन मरग, मालदू, कानीदलव, बड़ी मरग, खुड मरग कुछ ऐसी जगहें हैं जो अभी तक लोगों के निगाहों से दूर हैं, मगर उनकी खूबसूरती ऐसी है कि जो एक बार देख ले वो देखता ही रह जाता है। मशहूर ज़माना ट्रैकिंग प्लेस तारसर मारसर के लिए भी Sub-Division Kangan के सुरफरा इलाके से एक रास्ता जाता है। डंपिंग पार्क किचबारा भी एक खूबसूरत जगह है। इसके बारे में मशहूर है कि ये पार्क पावर हाउस Kangan के तामीर के दौरान निकलने वाले मलबे के डंपिंग साइट पर तामीर किया गया है। Sub-Division Kangan के जनूबी इलाके में नजवन से लेकर सोनामर्ग तक एक पहाड़ों का न रुकने वाला सिलसिला है, जिनके ऊपर सरसब्ज घने जंगल एक चादर की तरह मौजूद हैं। इन जंगलों और Sub-Division Kangan के दीगर जंगलों में भालू, तेंदुआ, बंदर, लोमड़ी वगैरह जैसे जानवर कसरत से पाए जाते हैं। अखाल नजवन के तरफ से ये जंगलात का सिलसिला दाचीगाम नेशनल पार्क से जुड़ा हुआ है। इसी इलाके में हाइन के मकाम पर एक प्लांटेशन नर्सरी भी मौजूद है। साथ ही अखाल में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा एक्वाकल्चर फार्म भी तामीर हो रहा है। Kangan Sub-Division की आबादी का बेशतर हिस्सा ज़मींदारी से जुड़ा हुआ है। ज़्यादातर लोग एवरेज मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं। तालीमी लिहाज से भी ये इलाका आगे बढ़ने की दौड़ में है। ज़्यादातर एरिया पहाड़ी है। अखरोट की काश्त बड़े पैमाने पर की जाती है। इसके अलावा सेब, चेरी और खूबानी की काश्त भी की जाती है। धान और मक्की की काश्त भी बड़े पैमाने पर की जाती है। शीप ब्रीडिंग भी बहुत सारे लोगों का ज़रिए माश है। साफ पानी की नहरों की वजह से फिश फार्मिंग भी की जाती है। मामर, मरगुंड वगैरह जगहों पर गवर्नमेंट फिश फार्म्स मौजूद हैं। शहद की पैदावार के लिए भी ये इलाका मशहूर है। जंगलों में देवदार, कायरू, फिर ब्रिज वगैरह के दरख्त पाए जाते हैं। Sub-Division Kangan में कुछ बहुत ही खूबसूरत मसाजिद भी मौजूद हैं, जिनमें जामिया मस्जिद Kangan, जामिया मस्जिद गुंड, जामिया मस्जिद मामर, जामिया मस्जिद छतरगुल, जामिया मस्जिद सोनामर्ग, जामिया मस्जिद गनिवन, जामिया मस्जिद वसन, जामिया मस्जिद प्रंग के अलावा तकरीबन हर गांव की जामिया मसाजिद शामिल हैं। यहाँ के तकरीबन हर गाँव में एक न एक ज़ियारत शरीफ मौजूद है, जिनमें आस्तान शरीफ रेल, आस्तान शरीफ बाबा ऋषि छतरगुल, आस्तान शरीफ kangan वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। इसके अलावा बाबा नगरी वांगत में बाबा निज़ामुद्दीन लारवी रहमतुल्लाह की ज़ियारत शरीफ भी बहुत मशहूर है। पूरे सब डिवीज़न में सड़कों वगैरह का एक जाल बिछा हुआ है। इसके अलावा तीन पावर कनाल्स भी इस इलाके को मुनफरिद मकाम अता करते हैं। Sub-Division Kangan में इस वक्त दो टनल ज़ेर तामीर हैं, जिनमें जड़मोर टनल जो कि कुलन से शुतकड़ी तक जाती है, इसकी लंबाई पाँच किलोमीटर है, जबकि दूसरी जोजिला टनल जो कि बालतल से मीना मार्ग तक जाती है, इसकी लंबाई तकरीबन पंद्रह किलोमीटर है। ये जोजिला पास जो कि kashmir को लद्दाख से जोड़ता है से होकर गुजरती है। ये टनल पंद्रह हज़ार पाँच सौ अठहत्तर फुट की ऊंचाई पर बन रही है। इन टनल्स की तामीर के बाद सोनामर्ग और लद्दाख साल भर मुल्क से जुड़े रहेंगे। इस वक्त ज़मीनी राब्ता दिसंबर से मार्च तक बंद रहता है। इसके साथ ही ये प्रोग्राम ख़त्म हुआ चाहता है। अगले प्रोग्राम में ज़िला ganderbal के किसी और तहसील की जानकारी लेकर फिर से हाजिर होते हैं। उम्मीद है कि आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो के बारे में कमेंट्स में ज़रूर लिखें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।